यह है class सीरीज का एपिसोड 5। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि धीरज को एक वीडियो मिलता है जिसमें कि चौधरी के लोग खटोला स्कूल के चपरासी को पत्थर से कुचलकर जान से मार देते हैं। इसके बाद धीरज को एक फोन आता है जिसमें कि चौधरी कहता है कि मुझे अब 15 लाख की जगह 20 लाख रुपए चाहिए, वो भी सिर्फ 3 दिन के अंदर। इसके बाद एपिसोड 5 शुरू होता है जहां पर हम दूसरे समय पर देख पाते हैं कि पुलिस वाले धीरज से पूछताछ कर रहे हैं कि तेरा और चौधरी का क्या चक्कर है, क्या तुमने चौधरी से कुछ पैसे उधार लिए थे? और इस बात पे धीरज साफ मना कर देता है कि हमने कोई भी पैसे वगैरह उधार नहीं लिए थे। तो यहाँ पर पुलिस वाले कहते हैं कि उसी उधार को चुकाने के चक्कर में तुमने कहीं सुहानी को तो नहीं घसीटा, और शायद इसी वजह से तो सुहानी की जान नहीं गई। और इस बात पे धीरज कहता है कि नहीं सर, हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया और सुहानी को मैंने इस सब में नहीं घसीटा, उल्टा मैं तो सुहानी को इस सब में ना पड़ने के लिए कहता था। और ये बात कहते ही धीरज फंस जाता है, मतलब पुलिस वालों की बात सही थी कि उसने चौधरी से पैसे लिए थे। खैर इसके बाद हम स्कूल की कहानी को कंटिन्यू होते हुए देख पाते हैं जहां पर धीरज सुहानी को अपने फोन पर एक वीडियो दिखा रहा था और ये वीडियो वही था जिसमें कि चौधरी के लोग खटोला के चपरासी को जान से मार रहे हैं। और ये वीडियो देखकर सुहानी भी काफी डर जाती है। फिर धीरज कहता है कि अब चौधरी के लोग हमसे 20 लाख रुपए मांग रहे हैं, वो भी सिर्फ 3 दिन के अंदर। ये बात सुनकर सुहानी भी कहती है कि यार तुम लोग 20 लाख रुपए वो भी 3 दिन में कैसे चुका पाओगे। Then हम साबा को देख पाते हैं जो कि एक कॉन्फ्रेंस में आई होती है जिसका नाम था वर्ल्ड स्टूडेंट फोरम। इस कॉन्फ्रेंस में दुनिया के बहुत सारे देशों से स्टूडेंट्स यहाँ पर आकर किसी एक जगह को अपने हिसाब से रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब कि किसी एक जगह के बारे में बताते हैं कि वहाँ पर हालात कैसे हैं, वहाँ पर लोग कैसे रहते हैं वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर साबा भी आई होती है क्योंकि साबा का नाम भी स्कूल की लिस्ट में आ गया था, तो वो यहाँ पर आई होती है और साबा यहाँ पर पैलेस्टाइन को रिप्रेजेंट कर रही थी, मतलब पैलेस्टाइन के बारे में बता रही थी कि वहाँ पर लोग कैसे रहते हैं, वहाँ पर औरतों के साथ कैसे सलूक किया जाता है वगैरह वगैरह की चीज़ें वो बताती है। और जिस चीज़ से सभी लोग काफ़ी खुश होते हैं, मतलब उसकी स्पीच से सभी लोग खुश होते हैं। और साबा जब अपने स्कूल जाती है तब स्कूल के लोग भी उससे काफ़ी इम्प्रेस हो जाते हैं, टीचर्स भी उसे शाबाशी देते हैं। इसके बाद यहाँ पे वीर भी साबा के पास आकर उसे कॉन्ग्रेचुलेट करने लगता है, बट बीच में यहाँ पर याशिका आ जाती है जिसे कि ऑब्वियसली अब काफ़ी जलन हो रही थी साबा से, क्योंकि साबा को सब लोग पसंद करने लग गए हैं और यहाँ तक कि उसका बॉयफ्रेंड वीर अब साबा के काफ़ी करीब आने लग गया है, यानी साबा को पसंद करने लग गया है, जिस चीज़ से ऑब्वियसली यासिका का जलना तो जायज़ है। इसके बाद याशिका अपने टीचर से मिलती है, अपने स्कूल टीचर से। उनके पास जाकर याशिका कहती है कि साबा एक गरीब स्टूडेंट है, इसी वजह से उसे सब कुछ मिल जा रहा है, बट हमें कुछ भी नहीं मिल पाता। इसके बाद यासिका अपने टीचर से कहती है कि जो भी हो, अगर आपको स्कूल का वाइस प्रिंसिपल बनना है तो आपको मुझे हैम्पटन स्कूल का गोल्ड स्कॉलरशिप जिताना ही पड़ेगा, चाहे जो भी हो जाए। इसके बाद ये टीचर भी थोड़ा सा सोचते हैं कि क्या किया जाए।
फिर ये टीचर भी मान जाते हैं और याशिका से कहते हैं कि ठीक है, मैं तुम्हारा ये काम कर दूंगा, बट उसके लिए तुम्हें मेरा भी एक काम करना पड़ेगा। और ये सुनने के बाद याशिका यहाँ से चली जाती है। अब ये टीचर याशिका से अपना क्या काम कराने वाला है वो तो हमें बाद में ही पता चलेगा। Then हम यहाँ पे वीर और साबा को देख पाते हैं जो कि अपने स्कूल के स्विमिंग पूल के पास बैठे होते हैं और यहाँ पे वीर साबा से माफी मांग रहा होता है क्योंकि पिछले एपिसोड में वीर जब साबा के घर गया था तब साबा के अब्बू ने साबा को डांटा था। इसी वजह से वीर साबा से माफी मांगता है और साबा भी यहाँ वीर से माफी मांगती है क्योंकि साबा ने भी उस वक्त वीर को घर से निकाल दिया था। इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे से माफी मांग रहे थे। Then हम इसी स्विमिंग पूल में ध्रुव को देख पाते हैं जो कि हर एक एपिसोड की तरह इस एपिसोड में भी अच्छे से स्विमिंग नहीं कर पा रहा था। तो उसके पिता जो उसके कोच भी हैं वो ध्रुव को डांट रहे थे कि भाई क्या हो गया है तुझे, शायद तेरे से अब स्विमिंग नहीं हो पाएगी। और ये सब सुनने के बाद ध्रुव जाता है फारूक से मिलने के लिए और फारूक के पास जाकर वो मीठी मीठी बातें करता है कि आगे चलकर हम साथ रहेंगे, हम कपल्स बनकर रहेंगे वगैरह वगैरह। इसी बात पे फारूक ध्रुव को एक जगह पर लेके जाता है जहां पर दो लड़कों का कब्र था और जो ये दो लड़के थे वो एक दूसरे से प्यार करते थे। बट यहाँ पर फारूक बताता है कि जब ये दो लड़के जिंदा थे और एक दूसरे से प्यार करते थे तब इन्हें कोई रोकने वाला नहीं था। उस समय पे कोई किसी से भी प्यार कर सकता था, बट इस समय पे ऐसा नहीं होता। बट ये बात सुनने के बाद भी ध्रुव फारूक का हाथ थाम लेता है, मतलब कि वो दोनों साथ ही रहेंगे, चाहे कोई कुछ भी कर ले, चाहे कोई कुछ भी कहे। इसके बाद हम सूरज आहूजा के घर में एक डिनर टेबल को देख पाते हैं जहां पर सूरज और उसके जो कंपनी के फ्रेंड्स वगैरह हैं वो सारे अपने फैमिली के साथ यहाँ पर बैठे होते हैं और डिनर कर रहे होते हैं। और इसी में से एक होते हैं कोयल के डैड जो कि अनाउंस करते हैं कि अब से आहूजा प्रॉपर्टीज जो कि सूरज आहूजा की कंपनी है उसका वाइस चेयरमैन होगा वीर आहूजा। इसका मतलब कि वीर अब अपने पिता के कंपनी का वाइस चेयरमैन बन गया है। तो इसी खुशी में कोयल के डैड वीर को एक गिफ्ट देते हैं और ये गिफ्ट और कुछ नहीं बल्कि एक फोन होता है। और ये फोन भी कोई आम फोन नहीं होता, इस फोन में हीरे जवाहरात जड़े होते हैं क्योंकि कोयल के डैड फोन का कलेक्शन करते हैं तो उन्हीं फोन्स के कलेक्शन में से एक कलेक्शन ये भी होता है। इसके बाद वीर के डैड भी वीर को एक गिफ्ट देते हैं और ये गिफ्ट होता है एक ड्राइविंग लाइसेंस, क्योंकि ड्राइविंग लाइसेंस के साथ साथ वीर के डैड वीर को एक गाड़ी गिफ्ट करते हैं और ये कार होती है रोल्स रॉयस, मतलब काफी महंगी बातचीत। खैर दूसरी तरफ जब ये लोग कार को निहार रहे थे, यहाँ पर सुहानी अकेली डिनर टेबल पर बैठी हुई नीरज से बातें कर रही थी जो कि नीरज को काफी मिस कर रही थी। तो अब वो नीरज को इतना मिस कर रही है तो उससे वो मिलने के लिए चली जाती है। तो उसके बाद सुहानी एक सीक्रेट होटल पे आती है जहाँ पर नीरज और धीरज दोनों बैठे होते हैं। और यहाँ पर सुहानी सिर्फ नीरज से मिलने के लिए नहीं आई थी, बल्कि सुहानी यहाँ पर बात करने आई थी कि नीरज और धीरज किस तरीके से अपना 20 लाख रुपए का कर्जा चुका पाएंगे। तो यहाँ पर सुहानी एक आइडिया देती है कि मेरे पापा की तिजोरी में कम से कम 30-40 लाख रुपए तो रखे होंगे, तुम उनको चुरा सकते हो। बट यहाँ पर धीरज कहता है कि नहीं, हम चोरी वगैरह नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं। और वो सुहानी से भी कहता है कि तुम्हें इस सब में पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है सुहानी। बट इसके बाद सुहानी एक और आइडिया देती है कि कोयल के डैड के पास बहुत सारे फ़ोन्स का कलेक्शन है जो कि काफ़ी महंगे महंगे फ़ोन्स हैं, और अगर तुमने उन फ़ोन्स को चुरा लिया तो तुम्हारा काम आराम से हो जाएगा, तुम अपना कर्जा आराम से चुका पाओगे। और ये बात सुनने के बाद भी धीरज बार बार मना करता है कि नहीं, हम ऐसा नहीं करने वाले, और सुहानी को भी बार बार वार्न करता है कि नहीं, तुम्हें इस सब में पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है सुहानी। बट फिर भी सुहानी और नीरज इस बात से सहमत थे, वो इस चोरी को करने के लिए सहमत थे। अब दोनों सहमत थे तो अब धीरज भी क्या करे, उसको भी ना चाहते हुए इस चोरी के लिए मानना ही पड़ता है। इसके बाद हम वीर को देख पाते हैं जो कि अपने ऑफिस में आया हुआ था, मतलब अपने पिता के ऑफिस में, जो कि अब उसका ऑफिस हो गया था क्योंकि वो अब अपने पिता की कंपनी का वाइस चेयरमैन बन गया था। तो वो पहली बार अपने ऑफिस आता है और यहाँ पर ऑफिस की एक लड़की वीर को उसका रूम दिखाती है जहाँ पर वीर अपने डैड का वेट कर रहा होता है और उसी इंतजार में वो टेबल पर एक लैपटॉप को रखा हुआ देख पाता है जो कि वीर के डैड का था, यानी सूरज आहूजा का। तो यहाँ पर वीर उस लैपटॉप को चेक करता है जिसमें कि उसे एक वीडियो मिलता है और वो वीडियो में देख पाता है कि उसके पिता यानी सूरज आहूजा अपने दोस्त के साथ यानी कोयल के डैड के साथ पार्टी वगैरह कर रहे हैं, वो भी लड़कियों के बीच में। आप देख ही सकते हो किस तरीके से। और ये चीज़ देखकर वीर काफ़ी शॉक्ड रह जाता है कि भाई मेरे डैड ये सब भी करते हैं। देन अचानक से वीर के डैड यहाँ पर आ जाते हैं और वीर फटाफट से इस वीडियो को बंद कर देता है। इसके बाद वीर के डैड वीर को नूरपुर लेकर जाते हैं जहाँ पर वीर के डैड अपना एक नया स्कूल बनवाने वाले थे। तो यहाँ पर वीर अपने डैड से पूछता है कि हम यहाँ पर स्कूल बनवाएंगे और इसके आसपास जो लोग रहते हैं तो ये लोग कहाँ जाएंगे। तो यहाँ पर वीर के डैड कहते हैं कि हम लोग नोएडा में कुछ फ्लैट्स बनवा देंगे और उनको वहाँ पर शिफ्ट करा देंगे। बट फिर वीर कहता है कि अगर ये लोग यहाँ से जाने के लिए ना माने तो? तो यहाँ पर वीर के डैड कहते हैं कि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हमें इनको यहाँ से भगाना ही पड़ेगा। और इस मोमेंट पे वीर को भी ये लगने लगा था कि शायद उसके डैड अच्छे आदमी नहीं हैं। इसके बाद हम धीरज और सुहानी को देख पाते हैं जहां पर सुहानी धीरज से पूछ रही थी कि तुम चोरी के लिए कैसे मान गए। तो यहाँ पर धीरज कहता है कि, कि अगर हमने ये 20 लाख रुपए नहीं चुकाए तो वो चौधरी के लोग मेरे पिता को मार देंगे और मैं ये नहीं चाहता, इसी वजह से मैं ये चोरी करने के लिए मान गया हूँ। इसके बाद धीरज सुहानी को कहता है कि देखो सुहानी, तुमने हमारी बहुत मदद की है, इसी वजह से मैं तुमसे अब कुछ भी छुपाना नहीं चाहता। तो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि जब मैं उस दिन तुम्हारे घर आया था असाइनमेंट के लिए, उस दिन मैं तुम्हारे घर की तिजोरी को खोलकर उसमें से पैसे चुराने वाला था, बट मैंने वो पैसे चुराए नहीं। और ये पैसे चुराने का आइडिया भी नीरज का था, मेरा नहीं, और मैंने कोई भी पैसे नहीं चुराए। और ये बात सुनकर सुहानी शॉक्ड रह जाती है कि ये लोग मुझसे धोखा कर रहे थे। खैर इसके बाद हम देख पाते हैं साबा और वीर को, जो कि कहीं पर ऐसे टहल रहे होते हैं और बातें कर रहे होते हैं, जहां पर वीर साबा से कहता है कि मेरे डैड नूरपुर में एक स्कूल बनवाने वाले हैं और उसके आसपास जो लोग रहते हैं उन्हें भगाने वाले हैं वहां से।
और ये बात सुनकर साबा कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं होने वाला। जब तक नूरपुर के लोग एक साथ रहेंगे, जब तक वो लोग स्कूल बनवाने नहीं देंगे, तब तक वहाँ पर कोई भी स्कूल नहीं बनेगा। बट यहाँ पर वीर कहता है कि कब तक वो लोग एक साथ रह पाएंगे, कभी ना कभी मेरे डैड उन्हें वहाँ से भगा ही देंगे। खैर बातों बातों में यहाँ पर वीर अचानक से साबा को किस कर लेता है और साबा भी इस चीज़ से शर्मा जाती है और यहाँ से चली जाती है। खैर इसके बाद हम देख पाते हैं सुहानी और नीरज को, जो कि यहाँ पर नीरज से मिलने के लिए आई थी। तो यहाँ पर सुहानी नीरज से पूछती है कि उस दिन जब मैं तुम्हें अपने घर ले गई थी, उस दिन क्या तुमने मेरे तिजोरी से पैसे चुराने की कोशिश की थी? तो यहाँ पर नीरज कहता है कि हाँ, मैंने पैसे निकालने की कोशिश की थी, बट मैंने पैसे चुराए नहीं। और अब नीरज की मुंह से ये सच सुनकर अब सुहानी काफ़ी शॉक्ड रह जाती है, काफ़ी गुस्सा हो जाती है और नाराज़ होकर नीरज को गाली देकर नीरज को चोर कहकर यहाँ से चली जाती है। इसके बाद अब सुहानी काफ़ी डिप्रेस फील कर रही थी तो वो फिर से ड्रग्स लेने लग जाती है और यहाँ पर धीरज उसको संभालने के लिए आता है और अपने साथ ले जाता है। जहाँ पर सुहानी धीरज से कहती है कि तुम्हारे सिवा कोई भी मेरे से अच्छे से बात नहीं करता, तो तुम मेरे से अच्छे से बात क्यों करते हो धीरज? तो यहाँ पर धीरज कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। और ये बात कहते ही सुहानी अब धीरज को किस करने लगती है, जिस चीज़ से अब धीरज काफ़ी खुश रहता है। और इसी के बाद शायद वो अपने स्कूल के कैंटीन में जाता है, जहाँ पर वो बैठकर अपने फ़ोन में सुहानी के लिए एक प्यारे सी शायरी लिख रहा था। बट इसी वक्त वीर का एक दोस्त धीरज का फ़ोन छीन लेता है और धीरज ने जो शायरी लिखी होती है उसे ज़ोर ज़ोर से पढ़ने लगता है। और ये सारी चीज़ें देखकर सुहानी नाराज़ होकर यहाँ से चली जाती है। और ये सारी चीज़ें सुनकर वीर अचानक से उठता है और वो धीरज को आकर थप्पड़ मार देता है। और फिर वीर यहाँ पर धीरज से कहता है कि मैंने कहा था ना तुझे सुहानी से दूर रहने के लिए। और इन्हीं के बीच यहाँ पर बल्ली आकर इनका झगड़ा शांत कराता है और यहाँ पर साबा भी वीर को साइड में लेकर उसका गुस्सा शांत करने लगती है। और इस वक्त यहाँ पर वीर काफी गुस्से में था और गुस्से गुस्से में आकर वो साबा को फारूक के बारे में बता देता है। वो साबा को कह देता है कि तुम्हारा भाई एक गे है और तुम्हारा भाई ड्रग्स वगैरह बेचता है। और ये बात सुनते ही साबा शॉक्ड रह जाती है और नाराज होकर यहाँ से चली जाती है। जिसके बाद साबा सीधे जाती है अपने भाई फारूक से मिलने के लिए, जहाँ पर वो देखती है कि फारूक ड्रग्स बेच रहा था। फिर साबा फारूक से पूछती है कि क्या आप ड्रग्स बेचते हैं? तो यहाँ पर फारूक भी कहता है कि मुझे बेचना पड़ता है क्योंकि पैसे इकट्ठा करने के लिए मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं है, मैं तुम्हारी तरह स्कूल नहीं जा सकता। इसके बाद साबा फारूक से पूछती है क्या आप लड़कों पे इंटरेस्टेड हैं, क्या आप किसी लड़के से प्यार करते हैं? और इस बात पे भी फारूक कहता है कि हाँ, मैं लड़कों से प्यार करता हूँ, तो इसमें क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है इसमें? Then यहाँ पर साबा अपने भाई से काफी रूडली बात करती है। वो कहती है कि ये सब मत किया करो, ये सब लड़के वगैरह के चक्कर में मत पड़ा करो, ये सारी चीजें बेकार हैं, वैसे ही हमारी जिंदगी में दिक्कतें कम नहीं है और आप ये सारी हरकतें करना बंद कीजिए।
और ये बात सुनकर फारूक का दिल टूट जाता है। और क्योंकि फारूक जो कि ये सोचता था कि शायद सिर्फ उसकी बहन है जो कि फारूक को समझ पाएगी, बट यहाँ पर फारूक के बहन ने ही फारूक को इतना सब कुछ सुना दिया बुरा भला, जिसके बाद फारूक काफ़ी दुखी हो जाता है। खैर इसके बाद साबा यहाँ से चली जाती है और यहाँ पर फारूक को ध्रुव का मैसेज आता है कि मुझसे जल्दी मिल, मेरे पास तेरे लिए एक सरप्राइज है। तो ये मैसेज देखते ही फारूक ध्रुव से मिलने के लिए चला जाता है, जहाँ पर ध्रुव सरप्राइज के नाम पर वीर को अपने साथ लाया था और वो वीर को फारूक से मिलाना चाहता था, क्योंकि यहाँ पर सरप्राइज ये था कि ध्रुव ने वीर को अपने और फारूक के बारे में बता दिया था, जिसके बाद इस रिलेशन के बारे में सुनकर वीर को कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई थी। तो बस यही ध्रुव का सरप्राइज था कि देखो हमारे रिलेशन को हमारा दोस्त एक्सेप्ट कर रहा है। बट यहाँ पर फारूक वीर को देखते ही गुस्सा हो जाता है, क्योंकि फारूक के जो ड्रग्स बेचने वाली बात थी और फारूक के जो गे होने वाली बात थी, वो सारी बातें वीर ने ही साबा को बताई थी। तो इसी वजह से फारूक काफी गुस्सा हो जाता है और वो वीर को गालियां देता है कि तूने ही मेरी बहन को मेरे बारे में बताया और इसी वजह से अब मेरी बहन मुझसे नाराज है। और इसके बाद फारूक यहाँ से चला जाता है। Then हम यहाँ पे सुहानी को देख पाते हैं जो कि अपना फोन चला रही थी और अपने फोन में वो देख पाती है कि कोयल और उसकी जो फैमिली है वो किसी वेकेशन पे बाहर जा रही है। इसका मतलब आज उनके घर पे कोई भी नहीं होने वाला। और सुहानी इसे एक अच्छे मौके की तरह देखती है कि यही सही मौका है कोयल के घर में घुसकर उन फोन्स को चुराने का, क्योंकि उसके घर में आज कोई नहीं होने वाला। तो यही बात सोचकर वो नीरज के पास जाती है और नीरज को ये बताती है कि हमें आज ही उन फोन्स की चोरी करनी पड़ेगी। खैर इसके बाद हम बल्ली को देख पाते हैं जो कि कोयल के साथ ही वेकेशन में होता है और अपनी मॉडलिंग वगैरह के लिए फोटोशूट वगैरह करा रहा था। और यहाँ पर हमेशा की तरह कोयल, बल्ली और शरण के बीच में क्या चल रहा है वो तो मुझे आपको बताने की कोई जरूरत ही नहीं है। खैर ये तीनों जब अपने कमरे में ये सब काम कर रहे थे तब अचानक से कोयल अपना मसाज कराने के लिए होटल रूम से बाहर जाती है और हम यहाँ पर ये देख पाते हैं कि बल्ली नहा रहा है और शरण बल्ली की बॉडी को देखकर मास्टरबेट कर रहा है। मतलब हम लिटरली क्या देख रहे हैं यार। और दूसरी तरफ हम यहाँ पर कोयल को देख पाते हैं जो कि अपना मसाज ना करा के वापस लौट रही होती है और वो देख पाते हैं कि यहाँ पर शरण बल्ली को देखकर वेट कर रहा है और ये चीज़ देखकर वो हैरान हो जाती है। खैर छोड़ो, इसके बाद हम यहाँ पर धीरज, नीरज और सुहानी को देख पाते हैं जो कि अब कोयल के घर में घुसकर किस तरीके से चोरी करना है उसका प्लान बना रहे थे। इसके बाद हम नीरज को देख पाते हैं जो कि अब कोयल के घर में रात को घुस चुका था जब उसके घर में कोई नहीं था और धीरे-धीरे वो उसी कमरे के पास पहुंच जाता है जिसमें कि कोयल के डैड के फोन का कलेक्शन रखा हुआ था। और यहाँ पर नीरज को उस रूम का पासवर्ड याद था। और क्यों? क्योंकि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि कोयल जब सुहानी और धीरज को इसी कमरे में लाई थी और जब अपना पासवर्ड लगाकर जब इस दरवाजे को खोल रही थी तब सुहानी कोयल को काफी ध्यान से देख रही थी कि कोयल क्या पासवर्ड लगा रही है। तो सुहानी को पासवर्ड याद था और सुहानी ने नीरज को वो पासवर्ड बता दिया था। तो इसी वजह से नीरज आसानी से पासवर्ड लगाकर इस रूम को खोल लेता है। इसके बाद वो फोन्स को चुरा कर भागने ही वाला होता है, तभी वो देखता है कि कोयल के घर में कोयल के डैड और वीर के डैड यहाँ पर घर पे पार्टी करने के लिए आ गए हैं। और ये चीज देखकर वो काफी डर जाता है क्योंकि अब नीरज का इस घर से बाहर निकलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
और दूसरी तरफ हम यहाँ पर कोयल के डैड और वीर के डैड को देख पाते हैं और यहाँ पर वीर के डैड यानी आहूजा कोयल के डैड से कह रहे होते हैं कि मैंने मना किया था ना घर पे पार्टी करने के लिए, फिर भी तू इन्हें अपने घर पे ले आया। तो यहाँ पर कोयल के डैड कहते हैं कि चल ना यार चलेगा, हम अपने घर पे ही पार्टी करेंगे। Then यहाँ पर कोयल के डैड आहूजा से पूछते हैं कि पिछली रात जो हमने पार्टी की थी उसका जो वीडियो था क्या तूने उसे डिलीट कर दिया? तो यहाँ पर आहूजा कहता है कि हाँ मैंने डिलीट कर दिया, बट थोड़ी देर पहले ही जो हमने देखा था कि वीर ने अपने डैड के लैपटॉप पर एक वीडियो देख लिया है। यहाँ पर कोयल के डैड उसी वीडियो के बारे में बात कर रहे थे, बट वीर ने तो उस वीडियो को देख लिया था, यानी आहूजा ने उस वीडियो को डिलीट किया ही नहीं था, वो बस ऐसे ही झूठ बोल रहा था कोयल के डैड से। खैर दूसरी तरफ हम यहाँ पर नीरज को देख पाते हैं जो कि किसी तरीके से घर के छत से निकलकर दीवार के जरिए किसी तरीके से नीचे उतर रहा होता है, बट उसी वक्त उसका हाथ फिसल जाता है और वो सीधे नीचे गिर जाता है फ्लोर पे, और इस वजह से नीरज को काफी चोट लगती है, बट फिर भी वो किसी तरीके से उठकर यहाँ से भाग जाता है। और अब घर वालों को पता चल चुका था कि यहाँ पर चोरी हो गई है। तो यहाँ पर कोयल के डैड फटाफट अपने कमरे में जाकर देखते हैं जहाँ पर उसके कलेक्शन के सारे फोन्स चोरी हो गए हैं। तो यहाँ पर कोयल के डैड कहते हैं कि जाओ फटाफट सीसीटीवी कैमरा चेक करो और पता लगाओ कि वो कौन है। इसके बाद नीरज किसी तरीके से बुरी हालत में अपने घर पहुंचता है, मतलब उसी सीक्रेट जगह पर पहुंचता है जहां पर सुहानी और धीरज नीरज का इंतजार कर रहे थे। तो यहाँ पर धीरज देखता है कि यहाँ पर नीरज को काफी चोट लगी है, तो धीरज यहाँ पर दवाई लेने के लिए बाहर जाता है। और जब धीरज यहाँ पर वापस कमरे में आता है तब वो एक सेकंड के लिए देख पाता है कि यहाँ पर नीरज और सुहानी शायद एक दूसरे को किस कर रहे थे शायद। तो और सुहानी भी यहाँ पर अचानक से धीरज को देखकर शर्मा जाती है और अपने घर वापस चली जाती है। इसका मतलब कि यहाँ पर सुहानी नीरज और धीरज शायद दोनों को चीट कर रही है, ऐसा नहीं लगता आपको? क्योंकि वो एक तरफ नीरज को भी प्यार कर रही होती है और थोड़ी देर पहले उसने धीरज को भी किस कर लिया था। तो जो भी हो यहाँ पर एपिसोड 5 खत्म हो जाता है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना यार, आप लाइक बहुत कम कर रहे हो, और प्लीज सब्सक्राइब भी कर देना। 1000 सब्सक्राइबर भी तो कंप्लीट करने हैं ना।